आज की बुक है जीतना है तो जिद करो। जीत के प्रमुख पड़ाव, लक्ष्य निर्धारण। बिना लक्ष्य निर्धारण के व्यक्ति इधर उधर भटकता रहता है। जब तक आपको यह पता नहीं है कि आपकी मंजिल क्या है, आप क्या प्राप्त करना चाहते हैं, आपकी आकांक्षा क्या है, तब तक आप द्वारा की गई कोशिश बिना दिशा ज्ञान के चलने वाली नौका के समान है। ऐसी नौका का नाविक बस पतवार चलाता रहता है, वह कहाँ पहुँच गया या वापस वहीं आ गया जहाँ से चला था, उसका उस पर कुछ पता ही नहीं रहता। Goal are the fuel in the furnace of achievement. उपलब्धियाँ प्राप्ति हेतु लक्ष्य ईंधन के समान होती है। अपना लक्ष्य तय करने के बाद से ही व्यक्ति उस लक्ष्य प्राप्ति हेतु गंभीरता से प्रयास करने लगता है। अनेक व्यक्ति अपने सामने बहुत बड़ा लक्ष्य रखकर उस लक्ष्य प्राप्ति हेतु पूरी लगन एवं निष्ठा से स्वयं को झोंक देते हैं। इनमें से कई व्यक्ति अपने लक्ष्य की प्राप्ति भी कर लेते हैं, जबकि कुछ असफल भी हो जाते हैं। हमारा मानना है कि यदि संभव हो तो अंतिम बड़े लक्ष्यों की अपेक्षा छोटे-छोटे लक्ष्य निर्धारित कर लेने चाहिए। मान लो आप किसी बड़े लक्ष्य की प्राप्ति हेतु दो वर्ष देना चाहते हैं, तो आप अपने लिए छः छः माह के लिए लक्ष्य निर्धारित कर लें और इन लक्ष्यों को प्राप्त करने में आने वाली समस्याओं एवं कठिनाइयों का स्वयं आकलन करें, समीक्षा करें। अपने प्रयासों का विश्लेषण, समीक्षा और अपनी कमियों का ज्ञान अगले लक्ष्य की प्राप्ति में अत्यधिक मददगार होता है। एक बात का और भी ध्यान रखें, यह एक व्यावहारिक बात है है कि लक्ष्य आपकी योग्यता क्षमता के अनुरूप हो। इसका अर्थ यह नहीं कि हम अपनी योग्यता क्षमता में वृद्धि नहीं कर सकते। अपनी योग्यता क्षमता में वृद्धि निश्चित रूप से की जा सकती है, लेकिन इस हेतु जिन साधनों की आवश्यकता है उनके संदर्भ में निर्णय करें। एक और महत्वपूर्ण बिंदु यह है कि जितना बड़ा आपका लक्ष्य होगा, आपको उतनी ही अधिक मेहनत करनी होगी। बड़े लक्ष्य की प्राप्ति हेतु किया गया प्रयास भी उतना ही बृहत होना चाहिए। लक्ष्य निर्धारण करने के बाद ही आप उस लक्ष्य की प्राप्ति हेतु अपनी योग्यता और क्षमता को एक निश्चित दिशा में प्रयुक्त करना शुरू करते हैं। लक्ष्य निर्धारण से आपको एक निश्चित दिशा में कार्य करने की प्रेरणा मिलती है। लक्ष्य निर्धारण से तात्पर्य यह है कि आप में उस लक्ष्य को प्राप्त करने की इच्छा शक्ति और आत्मविश्वास है। लक्ष्य निर्धारण करने के बाद ही आप आत्मविश्लेषण कर स्वयं को उस लक्ष्य प्राप्ति हेतु तैयार करते हैं और स्वयं को अनुशासित कर लक्ष्य प्राप्ति के पथ पर अग्रसर होते हैं। लक्ष्य करो तय बढ़ो आगे, लक्ष्यहीन व्यक्ति कभी इधर भागे तो कभी उधर भागे।
लक्ष्य निर्धारण के बाद आप योजना बनाकर बहुत समझदारी से, मेहनत से, लगन एवं निष्ठा से उस लक्ष्य को प्राप्त करने में जुट जाते हैं। लक्ष्य की प्राप्ति से आपका आत्मविश्वास बढ़ता है, स्वयं के प्रति सम्मान बढ़ता है, स्वयं की क्षमता एवं योग्यता पर विश्वास बढ़ता है। आप में और अधिक संघर्ष करने की लौ जागा जागती है। अतः लक्ष्य निर्धारण बहुत महत्वपूर्ण है। यह जीत की राह का अहम पड़ाव है। संघर्ष का दौर। लक्ष्य तय करने के बाद शुरू होता है आपका संघर्ष का दौर। आपने जो मंजिल तय की है उसे प्राप्त करने हेतु आप अपनी पूर्ण शक्ति और लगन के साथ जुट जाते हैं। और यह वह दौर है जिसमें व्यक्ति स्वयं की योग्यता एवं क्षमता का आकलन करता है। यह ऐसा दौर होता है जिसमें व्यक्ति स्वयं की इच्छा शक्ति, अपनी मेहनत करने की क्षमता एवं स्वयं के गुणों को आंकता है। इस दौरान दौर में व्यक्ति को स्वयं की कमियाँ, कमियों तथा अक्षमताओं का ज्ञान होता है। होता यह है कि व्यक्ति जोश जोश में लक्ष्य निर्धारण कर लेता है। वह बहुत उत्साह एवं उल्लास से सोच लेता है कि वह इस लक्ष्य को तो हर परिस्थिति में प्राप्त करके ही रहेगा। लेकिन जब संघर्ष का दौर और स्वयं की कुव्वत को आंकने का मौका आता है तो पता चलता है कि वह कहाँ पर है। जिस कार्य को वह बहुत आसान समझता था वहीं उसे बहुत कठिन जान पड़ता है। कुछ व्यक्ति संघर्ष के दौर में शुरू के कुछ दिनों में बहुत अनुशासन में बहुत गंभीरता से प्रयास करते हुए देखे जाते हैं, लेकिन बाद में वे बिल्कुल ढीले हो जाते हैं एवं निष्क्रिय होकर अपने लक्ष्य प्राप्ति अभियान से उन्मुख होकर उदासीन से बैठ जाते हैं। यह कठिनाइयों और समस्याओं से मुकाबला करने का दौर है। इस दौर में बहुत आत्मविश्वास और दृढ़ इच्छा शक्ति की आवश्यकता होती है। यह एक ऐसा दौर है जब आपको बहुत अनुशासित रहकर धैर्यपूर्वक पूर्ण लगन एवं निष्ठा से परिश्रम करते हुए शनैः शनैः अपनी मंजिल की ओर आगे बढ़ना है। इस दौर में आने वाली कठिनाइयों से घबराना नहीं है, आपको सकारात्मक दृष्टिकोण से आशावादी होकर आगे बढ़ना है। छोटी मोटी असफलताएँ आपको विचलित न कर दे, इसका ध्यान रखें। विजय पथ पर कई बार पराजय होती है, लेकिन जो पराजित होकर बैठ गया वह कभी विजेता नहीं बन सकता। गिरते हैं घुड़सवार ही मैदान जंग में, तो तिल्म क्या गिरेंगे जो घुटनों के बल चले। असफलताओं से सीखें एवं अपनी कमियों को दूर करें, पुनः प्रयास करें, सफल होंगे। अब्राहम लिंकन की जीवनी को पढ़ो तो वह एक विजेता की अपेक्षा एक पराजित व्यक्ति की दास्तान जान पड़ती है, लेकिन लिंकन ने कभी साहस नहीं छोड़ा और एक दिन वे विजेता बने, इतिहास रचा, जिसे आज सफलता के दौर में निराश होकर बैठ जाने वाले व्यक्ति के कुछ मुख्य प्रेरणा स्रोत के रूप में पहचाना जाता है। यह संघर्ष का दौर एक कसौटी है।
जिसमें आप स्वयं को परखते हैं, स्वयं को आँच में तपाते हैं एवं स्वयं में निखार लाते हैं। यह दौर स्वयं को बेहतर बनाने का, स्वयं को निखारने का, स्वयं को परखने का एक आत्मविश्लेषण का शानदार दौर है। जीत का दौर, यह वह समय है जब आप निर्धारित लक्ष्य को प्राप्त कर चुके होते हैं। इस दौर में आप हर्ष, उल्लास, आत्मविश्वास से भरे होते हैं। आप स्वयं की योग्यता, क्षमता पर नाज कर रहे होते हैं। यह दौर विजेता की तरह खुशी होने का, गर्व करने का है। जीवन में जीत दर्ज करना एक महत्वपूर्ण पड़ाव है जो आकस्मिक नहीं मिलता। इसके लिए बहुत त्याग और तपस्या की आवश्यकता होती है। व्यक्ति को अपनी जीत का जश्न अवश्य मनाना चाहिए। जश्न मनाने का अर्थ सार्वजनिक रूप से किसी पार्टी आदि में नहीं, बल्कि अपने जीत के मार्ग में आने वाली समस्याओं एवं आपके द्वारा उनका किए गए निराकरण से संबंधित अनुभवों को अपने ही कुछ खास मित्रों एवं परिवारजनों के साथ बांटने से है। यह जश्न आपको आगे बढ़ने को प्रेरित करता है। अपने मित्रों एवं परिवारजनों की बधाइयाँ आपको और ऊँचे लक्ष्य प्राप्त करने को प्रेरित करता है। इस शानदार हर्ष और आनंद से भरपूर दौर में आप स्वयं को आत्मविश्वास से ओत प्रोत पाते हैं। आप में कुछ और बड़ा कार्य करने की इच्छा जागृत होती है। यह जीत का दौर आपको और अधिक बड़े लक्ष्यों को हासिल करने हेतु प्रेरित करता है। जीत बरकरार रखने का दौर, जीत हासिल करने के बाद का यह दौर बहुत महत्वपूर्ण दौर है। जीवन में जितना महत्व महत्व जीत का है, उससे भी अधिक महत्व इस जीत को बरकरार रखने का है। एक ऊंचाई प्राप्त करने के बाद उससे और ऊपर चढ़ना तो हमें अच्छा लगता है, लेकिन उस स्तर से नीचे यदि उतरना पड़े तब बहुत पीड़ादायक स्थिति बन जाती है। आपने बहुत लगन, निष्ठा और मेहनत से एक स्तर को पार किया है, एक जीत दर्ज करके एक मंजिल तय की है। अब आपका प्रयास न केवल उस स्तर को बरकरार रखने का होना चाहिए, बल्कि उस स्तर से ऊपर के स्तर को या नई बुलंदियों को तय करने का होना चाहिए। ध्यान रखें, सफलता एक गंतव्य न होकर लगातार जारी रहने वाली एक यात्रा है, जिसमें यात्री आगे से आगे बढ़ता जाता है। थककर या संतुष्ट होकर बैठना सफलता नहीं है। जब तक आप नई बुलंदियों को छूने हेतु प्रेरित नहीं होते, तब तक आपको प्राप्त ऊंचाई को खोने का डर बना रहेगा। अतः आवश्यक है कि आप अपनी इच्छा शक्ति को और आगे बढ़ने हेतु बनाए रखें। याद रखें, प्रतिस्पर्धा के इस युग में हर व्यक्ति दूसरे से आगे बढ़ना चाहता है। आपकी तरह आपके प्रतिद्वंदी भी नई बुलंदियों छूना हेतु, नई ऊंचाइयों पर पहुँचने हेतु तत्पर हैं, प्रयासरत हैं। आपको सजग रहना है, स्वयं को और आगे बढ़ाने हेतु प्रेरित करना है।
जो स्तर आपने प्राप्त कर लिया वह हर स्थिति में बरकरार रहे, इसके लिए लगातार प्रयास करना नितांत आवश्यक है। लक्ष्य का पुनः निर्धारण करें। आपने जो सफलता अर्जित की है वह बहुत महत्वपूर्ण है। अपनी जीत पर आप स्वयं गर्व महसूस करते हैं, अच्छी बात है, लेकिन जैसा हमने स्पष्ट किया है, सफलता का दौर एक ऐसा दौर है जो लगातार आपका ध्यान चाहता है। बहुत से व्यक्ति एक शिखर छूने के बाद संतुष्ट होकर कुछ निष्क्रिय से हो जाते हैं। ऐसे व्यक्ति कुछ दिनों के बाद अन्य लोगों से पिछड़ जाते हैं। सफलता कोई मंजिल नहीं, बल्कि सापेक्षिक रूप से अन्य से आगे बढ़ना है। अपने लक्ष्य का पुनः निर्धारण करें एवं उस लक्ष्य की प्राप्ति हेतु प्रयास शुरू करें। जुट जाएँ। स्वयं की सारी शक्तियों, योग्यताओं एवं क्षमताओं को एकत्रित कर उस लक्ष्य को प्राप्त करने हेतु जुट जाएँ। पुनः वही दौर शुरू होगा। जीत की मंजिल के पड़ाव वही रहेंगे, लेकिन मंजिलें बदलती रहेगी। संघर्ष लगातार जारी रहेगा। जीत पुनः दर्ज होगी एवं लक्ष्य का पुनः निर्धारण होगा। यही है जीत की राह। जीवन के लिए चाहिए खेल भावना। आपने क्रिकेट में कई मैच टीवी या क्रिकेट के मैदान पर देखे होंगे। हर व्यक्ति अपने देश की टीम को जिताना चाहता है। टीवी से चिपके हुए हमारे देश में ही नहीं, विदेशों में भी लोग क्रिकेट के दीवाने हैं। दर्शकों में कभी सन्नाटा छा जाता है, कभी तालियों से मैदान गूंज उठता है, कभी दर्शक उछलते देखे जाते हैं तो कभी अपनी टीम के लिए खिलाड़ी के शीघ्र आउट होने से उनके चेहरे पर मायूसी छा जाती है। आपने कभी इन खिलाड़ियों की मनोस्थिति और मानसिकता के बारे में सोचा है? खिलाड़ी किसी भी देश का हो, वह अपनी टीम को, अपने देश को जिताने में अपनी पूरी ताकत, योग्यता, क्षमता सब झोंक देता है। वह अपनी टीम को विजय दिलाने के लिए पूरी एड़ी चोटी का जोर लगा देता है। हर खिलाड़ी अपनी टीम को जिताने के लिए सर्वश्रेष्ठ प्रयास करता है। यदि वह बॉलर है तो वह यही सोचकर बॉलिंग करता है कि इस बॉल पर बैट्समैन अवश्य आउट होना चाहिए। वह अपनी सारी कुशलता, दक्षता से बॉलिंग करके बैट्समैन को आउट करना चाहता है। यदि वह बैट्समैन है तो हर बॉल पर रन बनाने, चौका छक्का लगाने हेतु प्रयास करता है। इस हेतु अपनी पूरी योग्यता, क्षमता का प्रयोग करता है। फील्डिंग करने वाला खिलाड़ी किसी भी बॉल को अपने पास से न निकलने देने हेतु संकल्पित होता है एवं हर कैच वह लेना चाहता है। एक एक रन को रोकने हेतु अपना पूरा दमखम लगा देता है। इन खिलाड़ियों में से से हमें जीवन से जीतने हेतु बहुत महत्वपूर्ण व्यावहारिक ज्ञान सीखने को मिलता है। हम इनसे सीखते हैं कि जीवन हर पल संघर्ष करने का नाम है। यहाँ दुश्मनी जैसी कोई बात नहीं है। हर खिलाड़ी का ध्यान अपनी जीत पर है। हर खिलाड़ी पूरे दमखम से जीतने हेतु संघर्ष करता है। मन में हार का डर रखकर कभी संघर्ष नहीं किया जा सकता।
वे लोग जो कुछ करने की कोशिश करते हैं और असफल हो जाते हैं, वे उनसे कहीं अच्छे हैं जो बगैर कोई कोशिश किए ही सफलता प्राप्त कर लेते हैं। आप एक और महत्वपूर्ण बिंदु पर ध्यान दें। किसी भी मैच का एक परिणाम होता है, जीत या हार। हार की स्थिति में अनेक जगह चर्चाएँ होती है। इस मैच में राहुल, सहवाग, तेंदुलकर कोई भी नहीं चल पाया। बॉलर ने भी अपना काम नहीं किया। हरभजन ने एक ही ओवर में इतने अधिक रन दे दिए, बहुत अपेक्ष लगते हैं। बुराइयाँ भी मिलती है, आलोचनाएँ भी होती है, तो क्या वे लोग हार कर घर बैठ जाते हैं? क्या यह सोचकर अगला मैच नहीं खेलते कि पिछला मैच हार चुके हैं? नहीं ना, वे फिर खेलते हैं और जीतते हैं, पुनः स्वयं को साबित करने में जुट जाते हैं। सारी आलोचनाओं और आक्षेपों के बाद भी वे हार नहीं मानते। पूर्ण आत्मविश्वास, दृढ़ इच्छा शक्ति से पुनः जूझते हैं एवं अपने देश को जीत दिलाते हैं। हार मानकर बैठने का अर्थ हमेशा के लिए पराजित होना है। विपरीत परिस्थितियों का डटकर सामना करें। विषम परिस्थितियाँ हर मनुष्य के जीवन में आती ही हैं। व्यग्रता और उद्विग्नता की मनोस्थिति में सही निर्णय लिया जाना संभव नहीं होता। प्रतिकूल एवं विषम परिस्थितियों में मनुष्य घबरा जाता है और ऐसी स्थिति में किए गए प्रयास प्रायः असफल हो जाते हैं। आवेश एवं अवसाद दोनों ही मनुष्य को व्यग्रता की ओर धकेलता है। ऐसी अवस्था में लक्ष्यों को पूरा कर पाना, उचित कदम उठाकर सही दिशा में अग्रसर होना यदि असंभव नहीं है तो बहुत कठिन अवश्य है। विपरीत परिस्थितियों में मनुष्य अपना संतुलन खो बैठता है, जिससे कई बार वह उपहास स्थिति में पहुँच जाता है। मनुष्य को विपरीत परिस्थितियों में घबराना नहीं चाहिए। मनुष्य को पुरुषार्थ और पूरे आत्मविश्वास के साथ इन परिस्थितियों का डटकर सामना करना चाहिए। जो व्यक्ति ऐसी विषमताओं से अपना संतुलन बनाए रखने में सक्षम होते हैं, वे ही व्यक्ति अंततः सफल होते हैं, विजेता कहलाने के योग्य होते हैं। इसका बहुत अच्छा उदाहरण भारतीय महिला मुक्केबाज एवं ओलंपिक कांस्य पदक विजेता मैरी कॉम की सफलता है। भारत के पूर्वोत्तर राज्य मणिपुर में भूमिहीन किसान माता पिता के यहाँ जन्मी मैरी कॉम की कहानी अथक संघर्ष और मुक्केबाजी के प्रति न मुरझाने वाले जोश की कहानी है। उनकी दृढ़ इच्छा शक्ति एवं आक्रामकता ने राजनीति के दाव पेच से परे उस मैदान से होकर रास्ता बनाने में उनकी मदद की जो भारत के सभी खेलों में नजर आता है। किसी भी व्यक्ति की दृढ़ इच्छा शक्ति को कोई भी बाधा कभी भी नहीं रोक सकती। मैरी कॉम का बचपन अत्यंत निर्धनता से बीता निर्धनता में बीता। मैरी कॉम के ही शब्दों में, सच तो यह है कि मैं और मेरा परिवार अक्सर अपनी भूख उन मौसमी फलों को खाकर मिटाते जो गाँव में लगे होते।
मैरी कॉम ने अपनी आत्मकथा अनब्रेकेबल एन ऑटोबायोग्राफी में लिखा है कि जो एकमात्र जूते मेरे माता पिता की बिसात में थे, वे रबर के बने होते और स्कूल जाने आने का लंबा फासला पार करते हुए वे घिस जाते, लेकिन अनु यानी माँ चिमटा गर्म करके फटे हुए हिस्से को दबाकर उसे जोड़ने में माहिर हो गई। जब तक स्कूल का साल खत्म होता, रबर के जूते तार तार हो चुके थे। मुक्केबाजी को अपना सब कुछ समर्पित करने वाली मैरी कॉम के अंदर सफलता या जीत का वह जज्बा ही था जिसने बचपन से ही उनके कठिनाइयों एवं विपरीत परिस्थितियों का सामना करने वाली एक अति सामान्य लड़की को पुरुषों वाले खेल मुक्केबाजी में न केवल अपने कैरियर बल्कि अपने देश का भी विश्व स्तर पर गौरवान्वित किया। विजेता बनने हेतु प्रमुख योग्यताएँ। यदि आप विजेता बनना चाहते हैं, जीवन में सफल होना चाहते हैं, तो यह अवश्य ध्यान में रखें कि जीवन में सफल होने वाले व्यक्ति सामान्य व्यक्तियों से कुछ हटकर होते हैं। वे सामान्य व्यक्तियों की तरह जीवन को व्यर्थ नहीं करते। उनका जीवन सुनियोजित होता है। वे समय का मूल्य समझते हैं। उनमें कुछ ऐसे गुण हैं जिससे उनकी विजेता बनने की राह आसान होती है। अनुशासित एवं सुनियोजित जीवन। महान लोगों की जीवनी में एक बात सभी में सामान्यतः समान होती है कि महान लोग अपना जीवन सुनियोजित रखते हैं एवं उनके उनके जीवन में अनुशासन बहुत महत्व रखता है। अपने अनुशासित एवं सुनियोजित जीवन में वे ऐसा कुछ कर पाने में सफल हुए जो सामान्य व्यक्ति सोच भी नहीं सकता। समय का सदुपयोग, सब कार्य समय पर करना, समय व्यर्थ व्यतीत करना आदि संबंधी सोच उनकी जीवन चर्चा में अहम रही। जीवन में विजेता वही है जिसने स्वयं पर विजय प्राप्त कर लिया, ऐसा महान दार्शनिक अरस्तु का मानना था। एक छोटी सी बात समझ लेनी चाहिए कि सफल और विजयी होने के लिए आपको अन्य से बेहतर होना होगा, स्वयं के विकास हेतु अधिक समय देना होगा। इस इन सब के लिए अनुशासित एवं सुनियोजित जीवन जीना होगा। सभी महान लोग समझते हैं कि बिना अनुशासन एवं सुनियोजित के वे स्वयं का विकास नहीं कर सकते। कुछ व्यक्ति अनुशासित होने का दिखावा मात्र करते हैं। ध्यान रखें, कृत्रिम अनुशासन रूखी सूखी पेड़ की टहनी के समान है जो निष्प्राण है एवं किसी को संबल नहीं दे सकता। कुछ लोग अनुशासन को व्यक्तिगत स्वतंत्रता का दुश्मन समझते हैं। वस्तुतः व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अर्थ मनमौजीपन या अमर्यादित स्वच्छंदता नहीं है। अनुशासन सफल व्यक्तियों के जीवन का प्रमुख आधार है।
अनुशासन जीवन का नियम है। अनुशासन हमारे जीवन में शक्ति, संयम एवं चरित्र को विकास करता है। अनुशासन से हम में आत्मविश्वास, आत्म स्वाभिमान जागृत होता है। अनुशासन न केवल व्यक्तिगत उन्नति, व्यक्तिगत विकास के लिए प्रेरक है, बल्कि यह समाज एवं राष्ट्र निर्माण को भी गति प्रदान करता है। जीवन को सफल बनाने में आत्म अनुशासन अहम भूमिका निभाता है। अनुशासन एवं सुनियोजित से आपकी योग्यता, दक्षता एवं कुशलता में वृद्धि होती है। अनुशासन में संघर्ष करने की शक्ति प्राप्त होती है। अनुशासन आपको आंतरिक रूप से दृढ़ और शक्तिशाली बनाता है। एक अनुशासित व्यक्ति सामान्य व्यक्ति की अपेक्षा निश्चित रूप से विजयी के अधिक करीब पहुँचता है। जीवन में विजयी एवं सफल होने के लिए अनुशासन एवं सुनियोजित बहुत महत्वपूर्ण है। लक्ष्य आपकी रुचि के अनुरूप हो। आप जीवन में जो बनना चाहते हैं उसका लक्ष्य आपकी रुचि एवं पसंद का होना चाहिए। यदि आप एक बुद्धिजीवी हैं और राजनीति का आपको कोई अनुभव नहीं है तो राजनीति आपको कभी रास नहीं आई, तो आपका लक्ष्य राजनैतिक क्षेत्र से कुछ हासिल करने का नहीं होना चाहिए। यदि लक्ष्य आपको पसंद का होगा तो उस हेतु आपके प्रयास अधिक गहन और परिमाण परिणामदायक होंगे। लक्ष्य तय करते समय किसी अन्य की नकल न करके स्वयं की इच्छा, अनिच्छा, पसंद नापसंद का विश्लेषण कर लेना अधिक उचित है। हमारे एक मित्र कवि हैं, उनका अपने क्षेत्र में अच्छा नाम है। सभी लोग उनकी कविताओं की प्रशंसा करते हैं। उन्हें देखकर एक अन्य मित्र की कविताएँ लिखने लगे, लेकिन उन्हें सफलता नहीं मिली। इसी प्रकार हर व्यक्ति संगीतज्ञ नहीं हो सकता, हर व्यक्ति लेखक नहीं हो सकता। गाना तो हर कोई गुनगुनाता है, लेकिन वह गायक तो नहीं हो सकता। एक व्यक्ति में कुछ विशिष्ट गुण एवं विशेषताएँ होती है, इसलिए उसे उसी क्षेत्र में अपने लक्ष्य तय करने चाहिए। लक्ष्य स्पष्ट होना चाहिए। लक्ष्य यदि अस्पष्ट होगा तो आप हमेशा दुविधा में रहेंगे, आपके प्रयासों में पैनापन नहीं होगा। आप अपने प्रयासों को किसी स्पष्ट दिशा में एकजुट नहीं कर पाएँगे। दो नावों पर सवार व्यक्ति हमेशा नुकसान में हो, हो ही रहता है। रुचिपूर्ण एवं स्पष्ट लक्ष्य होने पर व्यक्ति अपने सृजनशीलता, रचनात्मकता को सही दिशा की ओर उन्मुख करके मनचाही सफलता पा सकता है। दुविधा एवं द्वंद्व सफलता के मार्ग में बड़ी बाधाएँ हैं। आपकी योग्यता, क्षमता, कल्पनाशीलता, सृजन शक्ति और रचनात्मकता के सही उपयोग के लिए आवश्यक है कि आप लक्ष्य रुचि के अनुकूल एवं स्पष्ट हो। लक्ष्य प्राप्ति हेतु स्वयं को तैयार करें। लक्ष्य प्राप्ति या सफलता प्राप्ति यानी जीत की राह सरल एवं सुगम नहीं है। इसके लिए कठिन प्रयासों की आवश्यकता है, अदम्य इच्छा शक्ति की आवश्यकता है, अटूट आत्मविश्वास एवं कठोर मेहनत की आवश्यकता है। लक्ष्य निर्धारण करना सामान्य बात है, लेकिन इसकी प्राप्ति हेतु स्वयं को तैयार करना एक कठिन परिश्रम है।
एक छात्र अपनी रुचि के अनुसार प्रशासनिक सेवा आईएएस में पास होने का लक्ष्य निर्धारित कर सकता है। एक मध्यवर्गीय व्यक्ति स्वयं को करोड़पति बनाने का लक्ष्य निर्धारित कर सकता है, लेकिन उस लक्ष्य को प्राप्त करने हेतु उसे तैयार होना पड़ेगा। स्वयं को कठिन परिश्रम करने हेतु संकल्पित करना पड़ेगा। अपनी सारी योग्यताओं एवं क्षमताओं को एक ही दिशा में फोकस करना होगा। स्वयं को अनुशासित और समय का सही नियोजन करना होगा। उन सभी आदतों, क्रियाओं का, क्रियाकलापों का त्याग करना होगा जो किसी भी तरह आपको लक्ष्य प्राप्ति से दूर करती है। उन आदतों को दैनिक चर्या से अपनाना होगा जो लक्ष्य प्राप्ति हेतु आवश्यक है। अपना सारा ध्यान, अपनी सारी शक्तियाँ एवं अपनी सभी भावनाओं को लक्ष्य प्राप्ति की दिशा में केंद्रित करना होगा। जैसा शुरू में ही बताया गया है कि लक्ष्य प्राप्ति की राह सरल या सुगम नहीं है। यह राह त्याग, तपश्चर्या, संयम, अनुशासन, संकट एवं समस्याओं की है। सफलता की राह में कठिनाइयाँ आती ही हैं। इन कठिनाइयों से डरने की आवश्यकता नहीं है। आवश्यकता है इनका उचित निराकरण करने करते हुए आगे बढ़ने की। आत्मविश्वास को डिगने नहीं देना है। आपका आत्मविश्वास, दृढ़ इच्छा शक्ति और प्रयासों की एकजुटता आपके लक्ष्य प्राप्ति को सुगम बनाते हैं। याद रखें अर्जुन की वह बात जब उसने कहा कि मुझे कुछ नहीं, केवल चिड़िया की आँख दिख रही है। इतनी तैयारी के बाद किसी लक्ष्य का संधान करना या लक्ष्य भेदना कठिन नहीं है। अतः लक्ष्य प्राप्ति हेतु स्वयं को पूरी तन्मयता, लगन एवं निष्ठा से तैयार करें। सफलता आपके कदम अवश्य चूमेगी। आप निश्चित रूप से जीवन में विजयी होंगे। अक्सर सभी लोग सफलता के सपने देखते हैं, लेकिन कुछ लोग ही सफल होते हैं और अधिकांश असफल। इसका कारण यह है कि अधिकांश लोग पूरी तैयारी करने में स्वयं से ही बेईमानी करते हैं। जो व्यक्ति पूरी तैयारी करके रण क्षेत्र में उतरते हैं, ऐसे रणबांकुरों को विजयी अवश्य मिलती है। असफलताओं, गलतियों से सबक लें। जीत की राह में गलतियों के बहुत से स्टॉप आते हैं, क्योंकि सफलता कई असफलताओं का योग है। जैसे ही आप असफल होते हैं या गलतियाँ करते हैं, वैसे ही आप सफलता के और नज़दीक पहुँचते हैं। हैं। अस, असफलताओं से सबक लें, स्वयं के द्वारा की गई गलतियों का विश्लेषण करें, आगे इनकी पुनरावृत्ति न करें, ऐसा प्रयास करें। असफलताओं से निराश न हो, धैर्य रखें, पुनः प्रयास करें, पुनः स्वयं को तैयार करें, अपनी योग्यता एवं क्षमताओं पर विश्वास रखें। सफल होने के लिए आपको धैर्यवान होना होगा, क्योंकि आप कई बार असफल भी होंगे, आप गलतियाँ भी करेंगे, लेकिन असफलताओं को स्वयं पर हावी न होने दें। The only man who never makes a mistakes is the one who never does anything. केवल वह व्यक्ति गलती नहीं करता जो कभी कुछ नहीं करता।
थॉमस अल्वा एडिसन, जिन्होंने बल्ब का आविष्कार किया, दस हजार प्रयोग असफल हुए, लेकिन उन्होंने धैर्य नहीं छोड़ा एवं असफलताओं को स्वयं पर हावी नहीं होने दिया। अंततः एक दिन वह सफल हुए और कितने ही आविष्कारों के जन्मदाता बने। परिस्थितियों के सम्मुख नतमस्तक नहीं होने वाले एवं असफलताओं को सफलता की सीढ़ी बनाने वाले जुझारू और दृढ़ निश्चयी इंसान अंततः सफल होते हैं। पराजित वे हैं जो एक बार असफल होकर बैठ जाते हैं। असफल उसे ही कहा जाता है जो एक बार असफल या निराश होकर मैदान से हट जाता है। असफलताओं के अज्ञात आघात से निराश होकर बैठ जाना ही कायरता है। असफलताओं की कसौटी पर ही आपके पुरुषार्थ, साहस, धैर्य एवं आत्मविश्वास की परख होती है। जो इस कसौटी पर खरा उतरता है वही विजयी होता है। सफलता रूपी पथ पर गलतियाँ रूपी कांटे बिखेरे होते हैं जो आपको चुभते हैं। आप उन का उन कांटों से सबक लें, उन्हें दूर करें अथवा उनकी पहचान करें एवं आगे बढ़ें। असफलता अथवा पराजय से निराश एवं निष्क्रिय होने वाले व्यक्ति का नहीं, बल्कि अपनी कमियों एवं गलतियों का विश्लेषण कर उन्हें अपना मार्गदर्शक बनाकर दोगुने उत्साह से आगे बढ़ने वाले व्यक्ति का विजय श्री स्वागत करती है, वंदन करती है, उन्हें अपना विजय हार पहनाती है, उन्हें गले लगाती है। हुमायूं 21 बार हार कर जीता एवं दिल्ली का राज सिंहासन पठानों से छीना। पराजय से ही विजय का जन्म होता है, असफलताओं से ही सफलता पनपती है। जब मनुष्य इन्हें अपना मार्गदर्शक बनाकर नई स्फूर्ति, उत्साह एवं नए अनुभव के साथ आगे बढ़ता है, तब वह अंततः विजयी होता है। जिसने असफलता को केवल असफलता समझकर छोड़ दिया, उससे कोई शिक्षा ग्रहण नहीं की, कोई सबक नहीं सीखा, उन्हें अपना मार्गदर्शक नहीं बनाया, उनकी उसकी उपेक्षा कर दी, तो आप समझ लीजिए कि वह सफलता से कोसों दूर चला गया। अमेरिकी राष्ट्रपति अब्राहम लिंकन ने 21 वर्ष की उम्र में इक्यावन वर्ष की उम्र तक असफलता का ही वर्ण किया, लेकिन बावन वर्ष की उम्र में सफलता ने उनका वर्ण किया। और हिंदी सिनेमा के सुपरस्टार अमिताभ बच्चन को ही ले लें, शुरुआत के दिनों में असफल लंबू कहलाने वाला यह उपेक्षित अभिनेता आज तक सबके दिलों में राज कर रहा है। वुडरो विल्सन ने कहा, मैं उस काम में असफल होना पसंद करूँगा जो आखिर में सफल हो। जब आप अस, असफल होते हैं तो यह साबित हो जाता है कि सफलता का प्रयास पूर्ण मनोयोग से नहीं किया गया, अर्थात उसमें कुछ गलतियां, कमियां रह गई है। बस इन कमियों गलतियों से सीखें और पूरी आत्मविश्वास से पुनः प्रयास करें। विजय श्री आपका वर्ण करेगी।
अपनी सामर्थ्य बढ़ाएँ। सामर्थ्यवान की जीत होती है, दुर्बल की पराजय। अपनी योग्यता और क्षमताओं में वृद्धि करें। नई तकनीकी, नए आविष्कार और नए प्रकार के उपकरणों से स्वयं को परिचित रखें। आजकल हर क्षेत्र में नूतन प्रयोग हो रहा है। आपको अपने क्षेत्र में हो रहे विकास एवं प्रयोगों आदि का ज्ञान होना चाहिए। प्रतिस्पर्धा के इस युग में जानकारी का अभाव आपको पीछे धकेल सकता है। जितना बड़ा लक्ष्य एवं जितनी बड़ी आपकी महत्वाकांक्षा होगी, आपको स्वयं की क्षमता एवं योग्यता में उतना ही विस्तार करना होगा। जीवन में सफलता के लिए आवश्यक है कि आप स्वयं को लक्ष्य के अनुरूप इतना योग्य और सामर्थ्यवान बनाएँ कि असफलता असंभव हो जाए। सफल एवं असफल में यही अंतर है कि असफल व्यक्ति लक्ष्य के अनुरूप थोड़ा ही भी कम योग्य होता है, जबकि सफल व्यक्ति लक्ष्य के संदर्भ में थोड़ा अधिक योग्य होता है। टॉपर छात्रों के अंकों में कोई बहुत अधिक अंतर नहीं होता। जीतने के लिए जो व्यक्ति पूर्ण निष्ठा एवं लगन से अपने लक्ष्य को फोकस पर कर विचार करता है, वह स्वयं ही अपनी सामर्थ्य का आकलन करने में सक्षम होता है। आपकी सामर्थ्य आपके लक्ष्य की तुलना में इतनी अधिक होनी चाहिए कि आप लक्ष्य प्राप्ति में थके नहीं। व्यक्तिगत परिष्कार एवं उत्कृष्टता प्राप्त करने की असीम एवं उत्कट इच्छा आपको सफलता की ओर अग्रसर करती है। सफलता प्राप्त करने की, विजयी होने की ललक लिप्सा सभी में रहती है, लेकिन उसे पा सकने की सामर्थ्यवान सूरवीर ही सफल होते हैं। भौतिक जीवन में विजयी होने के लिए सामर्थ्य एवं संकल्प बल की आवश्यकता पड़ती है। सामर्थ्यवान एवं आत्मबल संपन्न व्यक्ति ही सफलता के मार्ग में आने वाली कठिनाइयों से जूझ पाने में सक्षम हो पाते हैं। व्यायामशाला में क्षणिक उत्साह लेकर बहुत से लोग प्रवेश करते हैं, लेकिन इस कठिन राह में खिन्न होकर ही वे शीघ्र ही मैदान छोड़कर बाहर बैठ जाते हैं। नित्य नए कार्य करने वाले और कुछ ही समय में उसे छोड़कर बैठ जाने वाले मूर्खों की बहुत बड़ी मंडली सर्वत्र विचरण करते देखी जा सकती है। आलसी, प्रमादी, कमजोर, अधीर, सामर्थ्यहीन एवं आशा अंकाग्रस्त मनुष्य असफल होंगे। ऐसे व्यक्ति अपंग और असहाय की तरह जीवन यापन करते देखे जा सकते हैं। सामर्थ्य में वृद्धि की जा सकती है, इससे आपका आत्मविश्वास बढ़ता है, आपकी कार्य क्षमता में वृद्धि होती है। आप इससे किसी भी प्रकार की समस्याओं से, कठिनाइयों से जूझने की या मुकाबला करने की शक्ति प्राप्त करते हैं। सफलता, विजयश्री और अपनी जीत दर्ज करने के लिए अपनी सामर्थ्य में वृद्धि करें। उचित लक्ष्य के निर्धारण के पश्चात अपनी योग्यता और क्षमता का उपयोग पूर्ण निष्ठा एवं लगन से करने वालों को अवश्य ही सफलता मिलती है। उचित एवं शीघ्र निर्णय लें। जीवन के हर क्षेत्र में या किसी भी व्यवसाय में आपको निर्णय लेने पड़ते हैं। आपके द्वारा लिए गए निर्णय आपकी सफलता और असफलता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। सही एवं उचित निर्णय हमें सफलता की ओर ले जाते हैं, जबकि गलत निर्णय हमें सफलता से दूर कर देते हैं। उचित निर्णय लेने के लिए काफ़ी सोच विचार की आवश्यकता होती है। परिस्थितियों की जानकारी, साधनों की उपलब्धता और आकस्मिक घटनाओं की संभावना इत्यादि कई तथ्यों का विश्लेषण इन पर बहुत सोच विचार करने से आप सही निर्णय पर पहुँच सकते हैं। देखा गया है कि यह गलत निर्णय के लिए जल्दबाजी, परिस्थितियों की जानकारी का अभाव एवं मानसिक दबाव जिम्मेदार होता है। गलत प्राथमिकताएँ तय करने से ही निर्णय गलत हो जाते हैं। वर्तमान जेट युग में न केवल उचित निर्णय लेने की आवश्यकता है, बल्कि निर्णय सही समय पर लिया जाना भी आवश्यक है। निर्णय लेने में देरी आपकी सफलता को प्रभावित करती है। उचित निर्णय कभी भी आकस्मिक नहीं होता है। यह गंभीर सोच, दूरगामी प्रभाव एवं कुशल नेतृत्व में दीर्घ अनुभव के आधार पर लिया जाता है। आपके द्वारा लिया गया निर्णय आपके लक्ष्य के अनुरूप होना चाहिए। आप अपने लक्ष्य के प्रति जितने स्पष्ट होंगे, आपके द्वारा लिए गए निर्णय उतने ही सटीक एवं उचित होंगे। कहते हैं, doing is not difficult but deciding to do is. कार्य करना मुश्किल नहीं है, लेकिन क्या करना है इसका निर्णय करना निश्चित ही मुश्किल है। ध्यान रखें, जब तक आप निर्णय नहीं लेंगे कुछ नहीं होगा। कई बार बहुत छोटे छोटे निर्णय लेने में व्यक्ति काफ़ी समय लगा देते हैं। वे बहुत दुविधा में होते हैं। अनेक अनावश्यक तत्व उन्हें परेशान करते हैं। उनके पास जानकारी का अभाव एवं साहस की कमी होती है। उनमें जोखिम उठाने की क्षमता नहीं होती, अतः वे छोटे छोटे निर्णय लेने में भी स्वयं को अक्षम पाते हैं। वे किसी की राय की आकांक्षा रखते हैं जिससे असफल होने पर वे उसे जिम्मेदार ठहरा सकें। अनिर्णायक होने का अर्थ देरी करना, अनिर्णायक होने की अपेक्षा निर्णय में गलती करना अधिक उचित है। गलती सुधारी जा सकती है, लेकिन जब आप कुछ निर्णय ही नहीं लेंगे तो निष्क्रियता आपको समाप्त कर देगी। उचित एवं शीघ्र निर्णय आपको सफलता के नज़दीक ले जाती है। अतः निर्णय लेने हेतु स्वयं को तैयार करें, नई चुनौतियाँ हेतु तैयार रहें। सफलता की राह में हर दिन नई चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। प्रतिदिन नई नई समस्याएँ आती है। विजेता को पूर्ण आत्मविश्वास से इन चुनौतियों का सामना करने को तैयार रहना होगा। चुनौतियों के निराकरण हेतु किया गया संघर्ष आपको तपा देता है। यह संघर्ष आपको सफल होने हेतु परिपक्व करता है। बिना संघर्ष के मिलने वाली सफलता बेमजा एवं स्वादहीन होती है। चुनौतियों का सामना वही व्यक्ति कर सकता है जिसमें सामर्थ्य है, जो पुरुषार्थ करने योग्य है, जिसमें कठिन मेहनत करने की कुव्वत है, जो आत्मविश्वास एवं आत्मबल से सरोबोर है।
मात्र भौतिक साधनों के बल पर विजय प्राप्त नहीं की जा सकती है। उसके लिए व्यक्ति को आंतरिक रूप से सुदृढ़ होना होगा। उसमें दृढ़ इच्छा शक्ति, असीम साहस एवं स्वयं पर अटूट विश्वास होना चाहिए। मानव वह है जो परिस्थितियों के आगे झुके नहीं, बल्कि परिस्थितियों को अपने अनुकूल कर ले। बड़ी से बड़ी चुनौतियाँ भी सूरवीर के आगे नतमस्तक हो जाती है। हर सफल व्यक्ति ने सफल होने से पूर्व बहुत कठिन चुनौतियों का सामना किया है। कुछ असफल असफल भी हुए हैं, लेकिन पूर्ण आत्मविश्वास के साथ लगातार संघर्षशील रहकर उन्होंने सफलता प्राप्त की है। चुनौतियों से घबराकर या हार कर जो घर बैठ गया वह विजयी तो हो ही नहीं ही सकता। विजयी होने के लिए व्यक्ति को संघर्षशील एवं निरंतर प्रयासरत रहना जरूरी है। सिफिलिस रोग की औषधि का आविष्कार करने वाले प्रसिद्ध वैज्ञानिक डॉक्टर अलिन ने अपनी दवा का नाम 606 रखा। उन्होंने ऐसा उन्होंने इसलिए किया क्योंकि उसमें से 605 बार असफल रहने के बाद 606वीं बार सफल हुए। यदि वे हिम्मत हार जाते तो वे यह महत्वपूर्ण खोज नहीं कर पाते। सफलता हेतु लगातार संघर्ष एवं चुनौतियों का सामना करने का जुझारूपन आवश्यक है। प्रतिकूल परिस्थितियां, विभिन्न आनी अनजानी अड़चने आपके पुरुषार्थ की धार को कुंठित नहीं कर सकती। यदि आप में आत्मविश्वास, साहस और दृढ़ निश्चय है तो विजेता बनने से आपको कोई नहीं रोक सकता। फिर मिलेंगे अगले पार्ट में। जीतना है तो जिद करो।